जय हिंद दोस्तों, NEXT AIM आपका स्वागत है। जैसे थंबनेल के आधार पर आपको मालूम पड़ गया होगा कि आज के इस टॉपिक के अंतर्गत में हम बात करेंगे उत्तराखंड के अंतर्गत पे लोकसभा, राज्यसभा तथा विधानसभा की जो सीटें हैं वो कितनी है, आज के इस टॉपिक के अंतर्गत पे देखेंगे। ठीक है, उत्तराखंड के अंतर्गत पर अगर लोकसभा की सीटों की बात करें तो पाँच सीटें तथा राज्यसभा के अंतर्गत पे तीन सीटें तथा विधानसभा की यहाँ पर सत्तर सीटें। मैंने जानबूझकर यहाँ पर इतना लिखा है, ठीक है, सेवेंटी प्लस वन लिखा है, क्यों लिखा है आगे हम जानेंगे। ठीक है, क्या है सेवेंटी प्लस वन लिखा गया, लेकिन अगर उत्तराखंड में विधानसभा की सीटों की बात करें तो सत्तर सीटें यहाँ पर है। एक पहले क्या किया जाता था, एंग्लो इंडियन मनोनीत किया जाता था। इस टॉपिक के अंतर्गत पर हम यह भी जानेंगे कि आखिर एंग्लो इंडियन होता क्या है। ठीक है, एग्जाम पर्सपेक्टिव से काफ़ी इंपॉर्टेंट है, पूरा पॉलिटिकल साइंस का यह टॉपिक है, पूरा रिलेट करेंगे और उत्तराखंड के अंतर्गत के लिए जितना इसके अंतर्गत पे इंपॉर्टेंट होगा उनकी पॉइंटों को भी इसके अंतर्गत पे जानेंगे। जैसे कि आपको मालूम है कि जो संसद है, संसदीय संसदीय जो पार्लियामेंटली जो प्रोसेस चलता है भारत के अंतर्गत पे, उसको किस, जिसे सरकार का क्या कहा जाता है, वेस्टमिंस्टर मॉडल भी कहा जाता है। ठीक है, संविधान के जो पांचवा भाग है उसके अंतर्गत की बात करें तो अनुच्छेद उनासी से लेकर एक सौ बाईस तक, ठीक है, संसद के गठन की जो भी है या उसकी संरचना है या उसकी जो भी अवधि है, उसके जो भी राइट्स है, उनकी जो भी प्रोसेसिंग है या उसके जो स्पेशल जो राइट्स है या स्पेशल जो उनके पावर है उनके बारे में पूरा क्या किया गया है इसके अंतर्गत पे वर्णन किया गया है। ठीक है ना, और इसके अंतर्गत पे हाल ही में क्या कर दिया गया है, विधानसभा की जो सीटें हैं उनको क्या कर दिया गया है यहाँ पर पे एक जो एंग्लो इंडियन था उसको हटा दिया गया है। तो उत्तराखंड के अंतर्गत पे विधानसभा की अब कितनी सीटें हैं, सत्तर सीटें यहाँ पर है। ठीक है, आप समझ गए होंगे, इसलिए मैंने सेवेंटी प्लस वन लिखा है। ठीक है, जैसे कि मैंने पहले कहा कि इसके अंतर्गत पर हम विधानसभा की कितनी सीटें उनके बारे में नाम जानेंगे, लेकिन एग्जाम पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट नहीं है ये नाम है पूरा। देखिए ये सीरीज़ हम आपके लिए लेकर आए, पूरे नाम अगर आपको जानने हैं, लेकिन ये नाम उतने इंपॉर्टेंट नहीं है। ठीक है, इसके अंतर्गत पर इंपॉर्टेंट नाम ये हो जाता है कि उत्तराखंड के अंतर्गत में सबसे लास्ट जो विधानसभा सीट है उसमें जो नामित किए गए थे एंग्लो इंडियन, उनका नाम क्या था। तो उनके नाम की बात करें तो उनका नाम क्या है यहाँ था, मतलब अब था कहा जाएगा। ठीक है, अगर अभी हाल ही में इनका नाम हटा, एंग्लो इंडियन को हटा दिया गया तो उनको लास्ट एंग्लो इंडियन कौन थे, श्री जॉर्ज आइवॉन ग्रेगरीमैन। ये देखिए सेवेंटी फर्स्ट यहाँ पर लिखा गया है, यहाँ पर है। ठीक है, ये रहे कौन हो गए, श्री जॉर्ज आइवॉन ग्रेगरी मैन हो गए। ये क्या है, एंग्लो इंडियन समुदाय से बिलोंग करने वाले सबसे लास्ट थे। ठीक है, इसके अंतर्गत पे इतना तो हमने जान लिया कि विधानसभा की कितनी सीटें हैं उत्तराखंड के अंतर्गत पे सत्तर सीटें हैं, पहले कितनी सीटें थी, इकहत्तर सीटें, एक एंग्लो इंडियन था जिनका नाम क्या था, श्री जॉर्ज आइवॉन ग्रेगरी मैन थे, जो अब क्या कर दिए गए, हटा दिया गया है। ठीक है, इतना तो आप समझ गए होंगे। अब आज के जब नौ मार्च 2021 के अंतर्गत पे क्या कर दिया गया है कि उत्तराखंड के जो मुख्यमंत्री थे त्रिवेंद्र सिंह रावत जी, उनको उनके पद से हटा दिया गया है। ठीक है, अब आगे देखते हैं कि नए मुख्यमंत्री कौन चुने जा सकते हैं। और इससे पहले की बात करें तो इनका कार्यकाल लगभग लगभग कितना साल चला, चार साल का इनका कार्यकाल चला, दो इसमें इलेक्शन होकर नए मुख्यमंत्री चुने जाने थे, ठीक है ना। अगर उत्तराखंड के अंतर्गत पर इससे पहले कि हमने आपके लिए भी वीडियो प्रोवाइड किया गया है जिसके अंतर्गत मुख्यमंत्रियों की जो पूरी सीरीज आपके लिए प्रोवाइड किया गया था, ठीक है, सारे मुख्यमंत्री जो है, यदि आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो सबसे पहले जाकर आप उस वीडियो को देख लीजिए, ठीक है। अब हम आगे बढ़ते हैं अपने टॉपिक की ओर के इसके अंतर्गत पे हमें डिस्कस करना है अपने आगे बढ़ने से पहले कि एंग्लो इंडियन आखिर होता क्या है, ठीक है। यहाँ पर पूरा बात कर लेते हैं, इसीलिए हमने ये वीडियो आपके लिए लेकर भी आए, ठीक है। यहाँ पर टॉपिक भी इसीलिए बढ़ाया दिया गया है। एंग्लो इंडियन की बात करें तो ब्रिटिश प्लस भारतीय होता है, ब्रिटिश इसका तात्पर्य यह होता है, ठीक है ना, कि ब्रिटिश क्या होना चाहिए, फादर होना चाहिए, और जो भारतीय होनी चाहिए वो क्या होनी चाहिए, मदर होनी चाहिए। तब दोनों मिलकर क्या बनेंगे, एंग्लो इंडियन बनेंगे। लेकिन उनके लिए भी जो कंडीशन है उन कंडीशनों को भी हम जानेंगे। सबसे फर्स्ट कंडीशन की बात करें तो क्या होना चाहिए, जो ब्लड दोनों का क्या होना चाहिए, मिश्रित ब्लड रिलेशन उनका होना चाहिए। और दूसरी बात करें तो दूसरा क्या होना चाहिए, पिता यूरोपीय होना चाहिए और माता क्या होनी चाहिए, भारतीय होने चाहिए, ठीक है। अगर इसी आधार की बात करें तो जो भारतीय संविधान के कॉन्स्टिट्यूशन के आधार पर तीन सौ छियासठ सेकेंड के आधार पर, ठीक है, यहाँ मैं लिख देता हूँ, यहाँ पे तीन सौ छियासठ सेकेंड के आधार पर क्या होना चाहिए कि पिता, दादा या परदाता क्या होना चाहिए, यूरोपीय मूल का होना चाहिए। एक कंडीशन ये है। सेकंड कंडीशन की बात करें उसके बाद, ठीक है, एंग्लो इंडियन ये नहीं कि पिता ब्रिटिश का हो और माता भारतीय हो और दूसरे देश में रहकर रह रहे हो और उनको हम एंग्लो इंडियन कहें, यह नहीं कह सकते कि स्थायी रूप से क्या होना चाहिए, वे निवास करने, माता पिता जो दोनों क्या होने चाहिए, स्थायी रूप से निवास करने होने वाले होने चाहिए, ठीक है, स्थायी रूप से क्या करने वाले, निवास करने वाले होने चाहिए, और पिता ब्रिटिश होना चाहिए और माता क्या होनी चाहिए, भारतीय होनी चाहिए, ठीक है ना। इसके अंतर्गत पर अनुच्छेद एक तीन सौ इकतीस और दूसरा है तीन सौ तैंतीस, तीन सौ तैंतीस, ठीक है, थ्री डबल थ्री। सबसे पहले हम जान लेते हैं इसके अंतर्गत पे तीन सौ इकतीस अनुच्छेद के अंतर्गत पे क्या कहा गया है। इसके अंतर्गत पे क्या है, लोकसभा के अंतर्गत पे जो दो एंग्लो इंडियन मनोनीत किए जाते हैं उनका वर्णन इसके अंतर्गत पे किया गया, ठीक है, लोकसभा के लिए किया गया है। इसकी संतुष्टि कौन करेगा, राष्ट्रपति करेगा, ठीक है। और जो दूसरा अनुच्छेद है three double three, triple three जिसे कहेंगे, इसको कहा जाता है राज्यसभा। तो इसके अंतर्गत पे क्या कहा गया है कि एक एंग्लो इंडियन मनोनीत किया जाएगा, वह कहाँ से, वह किसके द्वारा संतुष्टि प्राप्त किया जाएगा, उसको राज्यपाल के द्वारा संतुष्टि प्राप्त करके आगे प्रोसेस किया जाएगा, ठीक है ना। हाल ही में क्या कर दिया गया अब उत्तराखंड से एंग्लो इंडियन, ये डाटा जो ये है, ये डाटा थोड़ा सा पुराना है, ठीक है। ये देखिए 2017 का थोड़ा मैं बस सिखाने के लिए आपको लेकर आया था। जो ये एंग्लो इंडियन थे 2017 के अंतर्गत पर, ये थोड़ा सा पुराना डाटा है। जैसे मैंने पहले भी कहा आपको कि बस बताने के लिए लाया हूँ कि यहाँ पर जो एंग्लो इंडियन है 2017 से लेकर लगभग 2022 तक क्या चलना था, ये पूरा एक पाँच साल का इनका कार्यकाल चलना था। 2017 में किसको मनोनीत किया गया था, श्री जॉर्ज आइवॉन ग्रेगरी मैन को चुना चुना जाना था, लेकिन अब क्या कर दिया गया, इनको हटा दिया गया है, ठीक है। उत्तराखंड से क्या कर दिया गया, एंग्लो इंडियन को हटा दिया गया, विधानसभा की केवल सत्तर सीटें हैं। एंग्लो इंडियन के बारे में हमने तो इसके अंतर्गत पे कंप्लीटली रूप से जो कॉन्स्टिट्यूशन का जो अनुच्छेद है three double six part second और जो दूसरा अनुच्छेद है तीन सौ इकतीस और तीसरा अनुच्छेद है तीन सौ तैंतीस, इनके बारे में जाना लोकसभा और राज्यसभा के लिए किसमें कही गई है, ठीक है ना। इतना एग्जाम परस्पेक्टिव से काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इतना ही एग्जाम पर पूछने को दिखाई देगा। अब हम आगे बात करेंगे राज्यसभा तथा लोकसभा की सीटों के बारे में। जैसे कि हमने पहले थंबनेल पर भी देखा कि यहाँ पर जो देखिए लोकसभा की उत्तराखंड के अंतर्गत में पाँच सीटें तथा राज्यसभा की क्या है तीन सीटें, ठीक है। सबसे पहले इसके अंतर्गत पर हम जान लेते हैं कि लोकसभा के अंतर्गत पर उत्तराखंड के तो पाँच सीटें हैं, लेकिन 2017 में जो इलेक्शन हुआ था उस टाइम पर जो पाँच व्यक्ति चुने गए थे उनके नाम क्या क्या है, ठीक है। अगर इससे पहले हम इनके अंतर्गत पर नाम तो जान लेते, फिर आगे जान लेंगे इसके अंतर्गत में भारत के लिए पाँच नाम है। सबसे पहले की बात करें तो श्री तीरथ सिंह रावत जी हो गए, ठीक है। दूसरे नंबर के हैं श्री अजय भट्ट और तीसरे नंबर की बात करें तो डॉक्टर रमेश पोखरियाल निशंक है, श्री रमेश पोखरियाल निशंक है और ये क्या है अभी भारत के एमएचआरडी मिनिस्टर है, ठीक है। चौथे नंबर की बात करें तो श्रीमती माला राज लक्ष्मी शाह होगी और पाँचवें नंबर की बात करें तो श्री अजय भट्ट हो गए। उत्तराखंड के जो पाँच लोकसभा अध्यक्ष हैं, सॉरी जो पाँच लोकसभा के सदस्य हैं उनके नाम ये है, ठीक है। इसी के अंतर्गत की बात करें तो अब हम जान लेते हैं कि आखिर लोकसभा तथा राज्यसभा में क्या अंतर होता है, ठीक है। लोकसभा तथा राज्यसभा, इससे पहले कि हम लोकसभा तथा राज्यसभा में अंतर जाने, इससे पहले मैं ये भी बता देता हूँ कि राज्यसभा में कितने सदस्य होते हैं। उत्तराखंड के अंतर्गत में तीन सदस्य मनोनीत किए जाते हैं, उनके नाम क्या क्या है, ठीक है। तीन नाम है उनके, श्री प्रदीप सिंह टमटा और दूसरे हैं अनिल बलूनी जी और तीसरे नंबर क्या क्या हो गए श्री नरेंद्र बंसल जी हो गए, ठीक है। तीन उत्तराखंड के अंतर्गत के क्या हो गए राज्यसभा सीटों से मनोनीत किए जाते हैं। राज्यसभा तथा लोकसभा के जो सीटों के अंतर्गत में उत्तराखंड के अंतर्गत पे तो हमने नाम जान लिया, इतना इंपॉर्टेंट है। अब थोड़ा सा राज्यसभा तथा लोकसभा के अंतर्गत के लिए भी जान लेते हैं, ठीक है। थोड़ी सी हमने बेसिक सी जानकारी पार्लियामेंट्स के लिए जान लिया, जिसके अंतर्गत पे हमने बात किया कि भारतीय संविधान का जो अनुच्छेद है 79 से लेकर, ठीक है, 79 से लेकर 122 के अंतर्गत पे उनका जो भी पावर है उनका वर्णन किया कर दिया गया है, ठीक है। जब बात करें तो जो कॉन्स्टिट्यूशन बना है, पार्लियामेंट संविधान बना है, उसके अंतर्गत पे पार्लियामेंट की काफ़ी भूमिका होती है, जिसके अंतर्गत पर राज्यसभा तथा लोकसभा की भूमिका होती है, ठीक है। राज्यसभा को कहा जाता है उच्च सदन तथा लोकसभा को क्या कहा जाता है, निम्न सदन कहा जाता है, ठीक है। वापस मैं आपके लिए रिपीट करता हूँ, राज्यसभा हो गया उच्च सदन तथा लोकसभा क्या हो गया, निम्न सदन हो गया, ठीक है। इतना समझ गए। अब राज्यसभा भारत में कंप्लीटली रूप से 28 राज्य तथा 9 केंद्र शासित प्रदेश है, जिनके अंतर्गत पे लोकसभा तथा राज्यसभा की जो है सीटों का बंटवारा कर दिया गया, ठीक है। राज्यसभा की अगर सीटों की बात करें तो विधानसभा तो अपना हमने पर्टिकुलर अभी आप उत्तराखंड के अंतर्गत पे uksssc या यूकेपीएससी की तैयारी कर रहे हैं या, या यूपीएससी की भी आप तैयारी कर रहे हैं उत्तराखंड स्टेट से बिलोंग करने वाले हैं तो आपको इंटरव्यू के लिए काफ़ी अत्यधिक मात्रा में हमारे जो ये वीडियो आपके लिए प्रोवाइड किया जा रहा है ये काफ़ी अत्यधिक मात्रा में मददगार साबित होगा, ठीक है। आप इतना समझ गए। अब हम बात करते हैं उत्तराखंड के अंतर्गत पे, सॉरी भारत के अंतर्गत पर राज्यसभा की सीटों की। अगर भारत के अंतर्गत पे कंप्लीटली रूप से राज्यसभा की जो सीटें हैं अधिकतम निर्वाचित करने की बात कही गई है 250, ठीक है। लेकिन आज के टाइम में भारत में जो राज्यसभा की हैं कितनी सीटें हैं, 245 सीटें, मैं यहाँ पर लिख देता हूँ, ठीक है। अत्यधिक मात्रा में आप कितने 250 यहाँ पर निर्वाचित कर सकते हैं, लेकिन भारत में 245 अभी राज्यसभा की सीट है, ठीक है। 250 के अंतर्गत में कहा गया है कि जो 238 सदस्य है, ठीक है, यहाँ पे 238 सदस्य राज्यों और संघ राज्य क्षेत्रों के प्रतिनिधि होंगे और उसके बाद में जो यहाँ पर क्या है 12 सदस्य है वो क्या करेंगे, राष्ट्रपति के द्वारा यहाँ पर मनोनीत किया जाएगा, ठीक है। 250 यहाँ पर कंप्लीटली हो गए, 238 प्लस बारह हो गए, 250 हो गए। लेकिन हाल ही में क्या अब आज के टाइम में क्या है कि भारत में कितने हैं राज्यसभा के 245 सीटें, जिसके अंतर्गत पे यहाँ पर कितने हैं दो, जो दो सौ उनतीस सदस्य हैं उनको राज्यों का जो राज्यों के प्रतिनिधित्व करते हैं उनसे चुने गए प्रतिनिधित्व है वो है। और उसके अंतर्गत में जो चार है, चार क्या हो गए यहाँ पे जो संघ राज्य क्षेत्रों के प्रतिनिधित्व करते हैं वो चुने गए, ठीक है। उसके बाद में जो बारह सदस्य हैं वो क्या है राज्य जो, जो संसद के जो राष्ट्रपति के द्वारा क्या किया जाता है इनको मनोनीत किया जाता है। कंप्लीटली रूप से कितने हो गए 245 यहाँ पर हो गए, ठीक है। राज्यसभा की सीटों के बारे में तो आपने चुन लिया, जो 245 है सभी 28 राज्य तथा 9 केंद्र शासित प्रदेशों से चुने जाते हैं और कितने कैसे चुने जाते हैं ये आपने जान लिया, ठीक है। इतना तो इंपॉर्टेंट हो गया, इतना ही एग्जाम पर्सपेक्टिव से काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अब हम जान लेते हैं जो लोकसभा है उसके अंतर्गत पे लोकसभा को क्या कहा जाता है, निचला सदन कहा जाता है। लोकसभा में उत्तराखंड के अंतर्गत पे तो 5 सीटें, लेकिन इनके हमने नाम जान लिए। भारत के अंतर्गत की बात करें तो 28 राज्य तथा जो 9 केंद्र शासित प्रदेश हैं उनके अंतर्गत पे जो लोकसभा की सीटें हैं उनको कैसे चुना जाता है, कितने चुने जाते हैं वो हम इनके अंतर्गत पे जान लेते हैं। भारत के अंतर्गत की बात करें तो अत्यधिक मात्रा में कितने चुनने की यहाँ पर बात कही गई है, पाँच सौ बावन सीटें यहाँ पर चुनने की, मैं यहाँ पर लिख देता हूँ पाँच सौ बावन चुनने की बात कही गई है। लेकिन आज के टाइम में भारत के अंतर्गत पे लोकसभा में कितनी सीटें हैं, पाँच सौ पैंतालीस सीटें हैं, ठीक है। अब इसके अंतर्गत में कहाँ कहाँ से चुने जाएंगे ये जान लेते हैं। जो यहाँ पर अत्यधिक मात्रा में पाँच सौ बावन कहा गया था, लेकिन 500 अत्यधिक मात्रा में आप कहाँ से चुन सकते हैं, राज्यों के प्रतिनिधि होंगे, ठीक है। अगर जो अभी भारत में बात करें तो भारत के अंतर्गत पे कंप्लीटली रूप से 545 अभी लोकसभा की सीट है, जिनमें क्या कहा गया है इसके अंतर्गत में पाँच सौ तीस पाँच सौ जो तीस है जो सदन के राज्य से चुने गए हैं। और उसके अंतर्गत की बात करें तो जो यहाँ पर तेरह सदस्य हैं उनको क्या किया गया है, जो सदस्य संघ या राज्य क्षेत्रों से चुने गए हैं, और जो दो सदस्य हैं उनको क्या किया जाएगा, यहाँ पर से जो सदस्य को जो राष्ट्रपति द्वारा क्या किया जाएगा, इनको मनोनीत किया जाएगा, या एंग्लो इंडियन यहाँ पर कहाँ पर चुना जाएगा, लोकसभा में यहाँ पर चुना जाएगा, ठीक है। यहाँ पर जैसे कि हमने कहा कि पाँच सौ बावन अत्यधिक चुन सकते हैं, जिनमें 530 क्या हो गया राज्य के प्रतिनिधि होंगे, और उसके बाद में यहाँ पर क्या होगा, जो 20 सदस्य होंगे संघ या राज्य क्षेत्रों के प्रतिनिधि होंगे, और जो दो यहाँ पर क्या होंगे, एंग्लो इंडियन मनोनीत किए जाएंगे। कहाँ पर? लोकसभा के अंतर्गत पे। लोकसभा के अंतर्गत पे एंग्लो इंडियन कितने मनोनीत किए जाएंगे? दो किए जाएंगे। और विधानसभा के अंतर्गत पे कितने? एक एंग्लो इंडियन क्या किया जाएगा यहाँ पे मनोनीत किया जाएगा, ठीक है ना। आज के इस टॉपिक के अंतर्गत पे हमने कंप्लीटली रूप से उत्तराखंड के अंतर्गत पे लोकसभा तथा राज्यसभा की सीटें तथा विधानसभा की सत्तर सीटों के बारे में जाना तथा भारत के अंतर्गत पे कंप्लीटली रूप से राज्यसभा की कितनी सीटें तथा लोकसभा की कितनी सीटें चुनी जाती है और कहाँ और किस प्रोसेस के बारे में चुना जाता है तथा एंग्लो इंडियन किसे कहा जाता है तथा एंग्लो इंडियन के कितने सदस्य चुने जाते हैं। यूपीएससी के लिए भी ये टॉपिक काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है, उसी के अंतर्गत पर रिलेट करके हमने आपके लिए यह वीडियो प्रोवाइड किया है, ठीक है। चलिए दोस्तों, आज का टॉपिक हम यहीं पर समाप्त करते हैं। यदि आज का टॉपिक आपको अच्छा लगता है तो हमारे इस चैनल NEXT AIM को सब्सक्राइब कीजिए। जय हिंद।